बवानीखेड़ा की नई अनाज मंडी 124 नंबर दुकान के आगे कुर्सी बैठे पाऊंगा, किसी टाइम भी हल्के की जनता कान पकड़े कहीं भी ले जाएगी। जनता का सहयोग रहा तो कहीं भी नहीं टिक पाएगा दो बार का विधायक या मंत्री जो भी है। विधानसभा से कांग्रेस ने लीड की है तो मैं नहीं मानता अगली बार सत्तर पचहत्तर से कम सीट आई है विधानसभा में कांग्रेस की।
तो
ऐसे कोई जो कोई किसी ने भीतरघात थोड़ी बहुत की है तो शायद वो आज कांग्रेस में नहीं है।
टिकट तो मांगो कांग्रेस से, पर फिलहाल देखने ला रहे हैं भाई कांग्रेस प्रत्याशी के ऊपर ईडी के छापे बहुत लगने ला रहे हैं, तो तरह का कभी ईडी आपका घर का खड़ी पावे।
बाजार सीआईडी और सरकार के आंकड़े मेरे जीत बता रही है, आज की कोई जीत है तो पहली सीट बवानीखेड़ा की है। वे कहते हैं भाई हम पार्टी से कोई भी हो, महेंद्र अगर कांग्रेस पार्टी आपको टिकट देती है तो हम आपके साथ हैं।
khojhariyanaki देखने वाले सारे दर्शकों सचिन की प्यार भरी राम राम और नमस्ते भाई। मैं आपका अपना पत्रकार सचिन कुमार स्वागत करता हूं जी आप सबका आपके अपने चैनल khojhariana पर। लगातार khojhariana चैनल के ऊपर फिलहाल जो है राजनीतिक अपनी बाइट होने लग रही है, राजनीतिक कवरेज होने लग रही है, क्योंकि मौका है चुनाव का और लोकसभा चुनाव के बाद जो है विधानसभा चुनाव जो है वो सर के ऊपर है। तकरीबन नु बताया जा महीने डेढ़ महीने के बाद आचार संहिता लाग-, लागू होनी है और हर एक गली मोहल्ले चौराहे पर नुक्कड़ के ऊपर जो है चर्चा होने रही है सरकार की परिवर्तन की, विकास की मुद्दा की। आज जो है मैं फ़िलहाल की अगर बात करूं तो शहर बवानीखेड़ा के अंदर मैं मौजूद हूं और मेरे साथ जो शख्स हैं, जो शख्सियत हैं, तो नाम के पहचान के मोहताज तो नहीं है, महेंद्र सिंह ओड जी, जो कि पीछे भी चुनाव लड़ चुके हैं, अ, हजका पार्टी से। उस टाइम पे भी जो है थोड़ा हा चूक हो गई थी, थोड़ी सी कमी रह गई थी, वह भी कारण जाना कि उस टाइम पे क्या कमी रही थी। और अब दोबारा जो है ये एक बार फिर, वैसे तो जनता तो जुड़े रहे हैं लगातार, आम जनता का भीतर रहे हैं, उनकी परेशानियां भी सुनी हैं, समस्याएं हल करवाने की जो है कोशिश भी करी है इन्होंने अपनी तरफ से। और एक बार फिर जो है डंके की चोट पर दावेदारी ठोकना रहे हैं, लेकिन इस बार कांग्रेस पार्टी ते हैं। अब फिलहाल की क्या हालात लागण लाग रहे हैं, अगर बवानीखेड़ा हल्का की बात करा और आने वाले विधानसभा चुनाव की बात करा, हरियाणा प्रदेश की बात करा, तो सारी बात लेके अब आप ही जो है महेंद्र सिंह ओड जी के द्वारा पूछे हैं, इन तक बातचीत करांगे। अ, पहले तो सारे दर्शकों राम राम कर दो महेंद्र जी।
शर्मा जी, आपके जितने भी दर्शक हैं सभी को मेरी हाथ जोड़ कर राम राम और आपको भी बहुत बहुत प्रणाम। आप एक पूजनीय ब्राह्मण हो।
तो, अ, महेंद्र जी बात करा तो अब फिलहाल जो है चुनाव का माहौल है, हर तरफ जो है चर्चा चलने लग रही है भाई विधानसभा चुनाव की, तो फिर के लग है के स्थिति थी, क्योंकि आप भी जो है लगातार आपके भाई, अ, जन स-, संपर्क अभियान चलना रहे हैं, जनता के बीच में जाना रहे हो, के आवाज़ आने लग रही है?
सबसे पहले तो मैं शर्मा जी आपके चैनल के माध्यम से शहीदों को नमन करता हूं जो कारगिल में शहीद हुए।
जी। जी। जी।
जो शहादत दी पूरे हिंदुस्तान के लिए, मैं उनको सत सत नमन करता हूँ आपके चैनल के माध्यम से।
जी।
रही बात राजनीति की, राजनीति में इस बवानी खेड़ा की बात करूँ मैं, बवानी खेड़ा का पूरे नब्बे हलकों में से शायद ही पहला पिछड़ा हुआ हलका बवानी खेड़ा मिलेगा, क्योंकि यहाँ पानी की बड़ी भारी समस्या है। सुंदर नहर में बयालीस दिन में वो भी तीन दिन के लिए पानी आता है। पीने की बात करूँ मैं, आज बवानी खेड़ शहर में दस दिन के बाद सप्लाई आई है, वो भी लोगों ने हंगामा करा, धरना करा, गेट का ताला लगाया वाटर वर्क्स के, जब जाके सप्लाई अब दी है शाम के टाइम। तो सीवरेज की बात करूँ तो सीवर ओवरफ्लो पड़े हैं सभी, छोटा हा कस्बा है, इसमें भी सीवरों में की कोई व्यवस्था नहीं है। गली की बात करूँ तो सारी टूटी फूटी पड़ी है। मंडी की बात करूँ तो आपके सामने देख रहे हो क्या हालात हैं।
जी।
तो विकास के नाम पर तो एक धोखा है बवानी खेड़ा हल्के के साथ।
आ, साथ ही साथ मैं ये भी बता बताऊं भाई कि अगर बवानी खेड़ा हल्का की बात करी जा तो रिजर्व हल्का है और जो है अब फिलहाल की बात करो तो यहाँ पर विधायक जो है वो विश्वम्भर वाल्मीकि जी हैं और जो कि भाई आज का दिन मंत्री पद के ऊपर भी हैं। उस हल्के की अभी बात करना रहे, उसकी परेशानियां की बात करना लग रहे हैं। तो पीछे अपना लोकसभा चुनाव गए हैं और आपके जो कांग्रेस पार्टी के सांसद प्रत्याशी थे जयप्रकाश जेपी जी, वो जीत के निकले हैं, आपका हल्का तभी जीत के निकले हैं।
हल्के जीत के लिए बवानी खेड़ा हल्के से लोगों ने सब प्यार दी, सहयोग, आशीर्वाद दिया जी बवानी खेड़ा हल्के ने।
तो कितना लगा है कि विधानसभा चुनाव में जो है वो प्यार प्रेम कितना जनता के ऊपर है?
उससे सवाया बढ़ेगा जी। अब की बार विधानसभा चुनाव में अगर अच्छा कैंडिडेट कांग्रेस पार्टी देती है तो उससे सवाया वोट मिलेगा।
तो कैंडिडेट की अगर अभी बात करना रहे हैं तो कैंडिडेट भी जो है बहुत सारे हैं, नाम देखा हाँ, पोस्टर देखा हाँ। अगर उन कैंडिडेटा की बात करा तो उनमें एक कैंडिडेट का नाम महेंद्र सिंह ओड भी है। तो आपकी कितने दावेदारी आप मानो हो और के मुद्दे लेके आप जनता के बीच में जाने लग रहे हो?
ऐसे शर्मा जी, मैंने 2009 में हरियाणा जनता कांग्रेस पार्टी से चुनाव लड़ा था और इस बवानी खेड़े हलके की जनता ने इतना भरपूर आशीर्वाद और सहयोग और प्यार दिया था, जो कि चौबीस पॉइंट इकतीस परसेंट मेरे को वोट प्राप्त हुआ था और बड़े कड़े मुकाबले के साथ मैं थोड़े से वोटों से रह गया था।
जी।
और मैं जैसे ही वह हलके में जा रहा हूँ, मैं लगातार दुख सुख में जाता रहा लोगों के बीच में। अब दो तीन महीने से जैसे हलके में जा रहा हूँ मैं, तो लोगों ने मेरे से जो पहले प्यार था ना, सवाए उसे डूडा प्यार मेरे को आज भी दे रहे हैं। वे कहते हैं भाई हम पार्टी से कोई भी हो, महेंद्र अगर कांग्रेस पार्टी आपको टिकट देती है तो हम आपके साथ हैं, तय दिल से जो आपने पहले थे उससे भी बढ़ चढ़ के आपके साथ हैं।
तो बात करा उस चुनाव की तो उसमें भी कोई कमी या कुछ था जो आप बातचीत करना थे कि भाई के कारण रहे जो आपके आगे कारण बने?
उसकी कारण है जैसे लास्ट टाइम 25 तारीख थी फॉर्म अप्लाई करने की, तो 24 तारीख को शाम को मेरे को टिकट दी थी। 15-16 दिन का समय बच गया था और पूरे हरियाणा में पैंसठ विधानसभाओं में हरियाणा जनता कांग्रेस पार्टी की जमानतें जब्त हुई थी, जो कि मैंने चौबीस पॉइंट इकतीस परसेंट वोट लिया था। और उस टाइम चौधरी कुलदीप बिश्नोई, चौधरी भजनलाल परिवार से कोई भी मेरे चुनाव में नहीं आया था, जो कि कांग्रेस पार्टी ने बहुत धमाकेदार रैलियां करी, बड़े बड़े सेंटर से मिनिस्टर आए और चौटाला साहब ने भी बवानी खेड़े में बहुत ज़बरदस्त रैलियां करी। लास्ट समय में लोगों में एक चर्चा ली गई भाई कहीं ना कहीं कोई एडजस्टमेंट या कोई अंडरस्टैंडिंग है, इस लिहाज से मेरे को लास्ट में नुकसान हुआ, नहीं तो मेरी दस प्लस की जीत थी उस टाइम। सट्टा बाजार, सीआईडी और सरकार के आंकड़े मेरे जीत बता रही है। आज की कोई जीत है तो पहली सीट बवानीखेड़ा की है।
समस्या की आपने बात करी तो इन अलावा भी अगर और समस्या की अभी बात करा जो कि बवानी खेड़ा में भी होंगी, मेरे हल्के में भी हैं, नब्बे हल्का में है, जिस तरह फैमिली आईडी की समस्या है या फिर जो पोर्टल की समस्या है, तो उनके ऊपर आप क्या कहना चाहोगे?
फैमिली आईडी और पोर्टल ने तो आम आदमी का जीवन दूभर कर दिया, क्योंकि लोग सब दिन लाइन में लगे रहते हैं, पोर्टल बंद हो गया, एक एक हफ्ता लोग लाइनों में लगे रहे। पोर्टल ने तो इस हरियाणा की जनता का नब्बे हलकों में बुरा, बहुत बुरा हाल किया। उस पोर्टल की वजह से ही लोगों में इतनी परेशानी और इतनी समस्याएं हैं हद से ज़्यादा। लोगों को उलझाए रखे पोर्टल में, काम और विकास के बारे में कोई जिक्र चर्चा नहीं।
तो फिर अगर भविष्य में कांग्रेस आवा है हरियाणा में तो क्या कुछ एक्शन लगा है लिए जाएंगे?
कांग्रेस पार्टी की सरकार बनते ही बुढ़ापा पेंशन छः हज़ार रुपये महीना,
जी,
सौ सौ गज के प्लाट, उस पर तीन कमरों का सेट बना के देना एस सी वर्ग के लोगों को, और बीसी के लिए भी अनेक प्रकार की सुविधाएं, गैस सिलेंडर पाँच सौ रुपये का, लोग बिजली के तीन सौ यूनिट फ्री, अनेकों ऐसी घोषणाएं हैं जो कि कांग्रेस बनने करने के बाद वो हरियाणा प्रदेश की जनता को मिलेंगी।
एक बात और बताऊं मैं, अगर मजाक की बात करा तो आप टिकट तो मांगो कांग्रेस से, पर फिलहाल देखना रहे भाई कांग्रेस प्रत्याशी के ऊपर ईडी के छापे बहुत लगना रहे, तो तरह का ईडी आपका घर का खड़ी पावे।
देखो जी, सरकार कोई भी अपने हथकंडे अपना ले, लेकिन जनता कांग्रेस के साथ है और मजबूती से कांग्रेस पार्टी की सरकार बनाएगी।
तो जैसे हमने लोकसभा चुनाव में देखने मिला कि जनता वर्सेस मोदी जी का चुनाव था, तो उस तरह यो चुनाव भी मतलब जनता वर्सेस भाजपा सरकार का होगा।
बिल्कुल जी, बिल्कुल। जनता बदलाव चाहती है, पूरे हरियाणा में बदलाव का दौर है और जनता कांग्रेस को सत्ता में सौंपने का मन बना चुकी है। चाहे कुछ भी कोई हथकंडे अपना ले सरकार, जनता ने कांग्रेस पार्टी की सरकार बनानी है।
तो बात करा तो बहुत सारी चीज़ें इस तरह हैं कि सरकार जो है सुविधाएं का नाम पर घोषणा तो करते हैं, लेकिन वो धरातल पर दिखा आपने कितने क्यों लागू हुए।
आप मीडिया के साथी हो, आप लोगों को बहुत ज़्यादा पता है, देख रहे हो, घोषणाएं से काम नहीं चलता, धरातल पर कहाँ काम हुआ है। आप बवानीखेड़ा के चौमन गांव में कहीं भी जाके देख लो, कोई पीने के पानी की सुविधा नहीं है, कोई सड़क नहीं है, कोई बिजली का प्रबंध नहीं है, बेरोजगारी इतनी हद से ज़्यादा बढ़ रही है, पढ़े लिखे नौजवान आज नशे की हालत में घिसटे हुए हैं। तो सारा सारा ये then Congress की बीजेपी पार्टी का है, सरकार का है। सरकार की नाकामियों की वजह से प्रदेश बहुत पीछे पिछड़ गया।
आ, बात करा तो और भी पार्टियां हैं भाई, जीजेपी भी है, इनेलो भी है और बसपा भी है, तो उनका भी इस चुनाव में कोई हस्तक्षेप रखा लगा आपने?
आ, आपने लोकसभा चुनाव में देखा होगा, जजपा का भी देख लिया आपने, इनेलो का भी देख लिया आपने और बसपा ने भी चुनाव लड़ा, तीनों पार्टी ने चुनाव लड़ा था, उसका हालात देख लिया होगा, अपना रिजल्ट भी देख लिया होगा।
जी,
तो जनता तो सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस के प्रति मन बना, पूरा पूरी तरह से मन बना रखे है।
तो मतलब कि और पार्टी अगर जिस तरह की हुड्डा साहब ने पीछे कही थी अपने बयान में कि भाई सिर्फ भाजपा और कांग्रेस का ही चुनाव होने वाला है,
चुनाव तो दोनों का ही है, नहीं और पार्टी नहीं रहेंगी हरियाणा में, सिर्फ कांग्रेस और बीजेपी।
निर्दलीय।
निर्दलीय का हरियाणा में मेरे ख्याल में कोई भविष्य नहीं फिलहाल तो।
तो अगर बात करा तो जनता के बीच में आप जानना रहे हो कितने गांव मतलब आपने फिलहाल कवर करे हैं और कितने करे रहे हैं?
मैंने बवानीखेड़ा हलके के प्रत्येक गांव में तीन तीन बार जा लिया लगातार।
अच्छा,
मेरा तीन महीने से ये चल रहा है प्रोग्राम। हलके के गांव में तीन तीन विजिट होगी, अब चौथी विजिट में दो तीन दिन बाद फिर चालू करूँगा।
तो मतलब तीन तीन बार जा लिए तो बात यह है कि कोई घर कोई मानस छोड़ा कोई आपने जितना नहीं मिले वो।
नहीं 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 जी, सबसे मिला हूँ, बहुत प्यार दिया लोगों ने, बहुत आशीर्वाद दिया और पूरी उम्मीद है तो जनता बदलाव के मूड में है और अब की बार नए चेहरे पर दाव के लिए।
तो नए चेहरे पर तो नए चेहरे पर आप कहने लग रहे हो, नए चेहरे पर दाव है। तो यह भी जिक्र सुना मेरे हलकम भी है, बात चलना रही तुसाम हलकम भी कि नया चेहरा चाहिए। और उसके बाद अब आप भी कहना रहे हो बवानी खेड़ा में भी अगर मैं घूमूंगा जिस टाइम पे तो शायद जनता की आवाज़ भी सुनाएंगे कि जनता के चाव है, किस कैंडिडेट को ऊपर दाव खेलना चाव है। तो दूसरी बात करा कि कांग्रेस में देखा गया कि भाई लोकसभा चुनाव में भी अंतर्घात की बात चल रही थी कि भाई अंतर्घात होया है, भिवानी महेंद्रगढ़ की बात करा तो वो चीज़ क्या विधानसभा में कोई इफेक्ट करेगी?
नहीं, कांग्रेस पहले भी एक थी, आज भी एक है, आगे भी एक रहेगी। कांग्रेस में कोई भीतरघात नहीं है। ऐसे कोई जो कोई किसी ने भीतरघात थोड़ी बहुत की है तो शायद वो आज कांग्रेस में नहीं है।
आपके मुद्दे बताओ कि पार्टी के तो आपने बता दिए भाई ये को ये चीज़ें सुविधा मिलेगी एससी भैया खातर भी, ओबीसी खातर भी। महेंद्र सिंह ओड किस मुद्दे ने लेके चुनाव लड़ेंगे? आपकी क्या सोच है बवानी खेड़ा ने के बेनिफिट होने चाहिए आपको?
मेरी बवानीखेड़ा के प्रति सबसे पहले बवानीखेड़ा का सुंदर नहर का पानी, दूसरे नंबर पर उपमंडल का दर्जा, तीसरे नंबर पर स्टेडियम, चौथे नंबर पर मंडी की व्यवस्था सुधारना, सीवरेज की सिस्टम को ठीक करना, जो भी हल्के में टूटा फूटी सड़कें हैं सबको दुरुस्त करना और बेरोजगारी को दूर करके और सरकार में अगर हिस्सा मिला तो रोजगार नौजवानों के लिए रोजगार, सफाई मंडी इस जो कि अभी कुछ समय के लिए है पार्ट टाइम, तो अगर जनता ने और हाईकमान ने मौका दिया तो ये मंडी स्थायी रूप से इसमें सेक्रेटरी बैठेगा और पूर्ण रूप से बारहमासी मंडी होगी।
जी। हाँ, बात करा आपने बात करी नौकरियां की, तो अचकेरण जो चलाना रही तो इसके ऊपर क्या कहना है भाई? यो भी एक इस तरीका जनता की आवाज़ है कि भाई अचकेरण के थ्रू एक अस्थायी नौकरी दे हैं, पक्की जो है सरकारी नौकरियां नहीं मिल रही।
ये ढकोसला है। नू बताओ, M A B Ed P H D लड़के और वो डी ग्रुप, तो कांग्रेस सरकार आने के बाद ऐसा नहीं है उसके आधार पर नौकरी मिलेगी, जैसी जिसकी होगी योग्यता, योग्यता के आधार पर उसको ऐसा नौकरी मिलेगी। अब एक लड़का पीएचडी वो डी ग्रुप में, वो एक सेवादार के पद पे, तो बड़ी शर्म की बात है ये नौजवानों के लिए।
जी जी,
हाँ, नौजवानों को तो कर दिया ना इनको मजबूर है।
जी।
कितनी शर्म की बात है उनके लिए बताओ, जो एक M A P H D लड़का और वो एक डी ग्रुप में लगा, बेचारा बेरोजगारी इतनी है, क्या करे, कहाँ जाए। अब कौशल एक फंडा बना दिया इन्होंने, जो कौशल में एक बार लग गया वो उसको लिए परमानेंट नौकरी नहीं है। ये कोई नाइंसाफी है बच्चों के साथ।
कि इस सरकार में, भाजपा सरकार के 10 साल में जनता जो है ध्वस्त हुई है, जनता का स्तर, आम जनता परेशान रही है, कहने का मतलब ये है।
देखो, आपने देख लिया लोकसभा चुनाव में, अगर लोकसभा लोकसभा चुनाव में बीजेपी ने कोई अच्छा काम किया होता तो ये हालात नहीं होनी थी।
जी। तो फिर 7-8 सीट माना थे महेंद्र सिंह जी, भाई कांग्रेस की 7-8 सीट आऊंगी, वो 5 रहेगी तो
तो दो तीन सीटों पर देखो ना मार्जिन कितना है, कुछ मार्जिन से आ रही है।
जी। तो विधानसभा चुनाव में मतलब कि नतीजे बदलेंगे और सरकार जो है हुड्डा कांग्रेस एक बार फिर तो जो हमने देखने मिलेगी।
आपको मालूम हो 2019 में बीजेपी ने 10 की दस सीटें जीती थी और कुछ समय बाद विधानसभा चुनाव आया तो 40 पर रह गई थी और उस टाइम इकतीस सीटें कांग्रेस पार्टी ने जीती थी।
जी। जी। जी।
आज तो छियालीस सीटों पे विधानसभा कांग्रेस ने लीड की है, तो मैं नहीं मानता अगली बार सत्तर पचहत्तर से कम सीट आई है विधानसभा में कांग्रेस की।
जी। तो 75 पार का नारा तो महेंद्र सिंह जी भाजपा का था।
नहीं, भाजपा तो ढोंगोसड़ा है। आप देख रहे हो ना, अन्नू बताओ, जब एक सीट भी लोकसभा की 2019 में नहीं आई थी तो कांग्रेस पार्टी की विधानसभा में इकतीस सीटें आई थी, तो आज तो पांच सीटें लोकसभा में एमपी कांग्रेस पार्टी के और दो तीन सीटें कम मार्जिन से हारी है।
जी।
तो इसके अनुमान लगाए तो हरियाणा की जनता के हिसाब से और जब हम देख रहे हैं लोगों का रुझान, उस हिसाब से पैंसठ सत्तर अस्सी सीट तक भी पहुंच सकती है।
तो मतलब जनता खुद लड़ेगी वो चुनाव, बात यह है।
ये जनता का चुनाव होगा, बीजेपी को हराने का चुनाव होगा और जनता पूर्ण रूप से बीजेपी से बदला लेके दस साल का और कांग्रेस पार्टी को सत्ता सौंपने जा रही है।
तो आपने तो फिर मेरे ख्याल से जनता फिर नू कहे कि आप एक बार टिकट ले आओ, बाकी काम हमारा हम आप देख लेंगे।
देखो, मैं पंडित जी आपने मुझसे तो क्या कहूँ, आप ग्राउंड में जाओ, लोगों के बीच में जाओ, आपको सारी बातों का पता लग जाएगा भाई किसको क्या चाहती है और क्या लोगों में भावना है।
तो फिर आपका सामना भी तो जो है दो बार विधायक हैं, अब मंत्री भी हैं, विशंबर वाल्मीकि जी तो भी हो सका है, तो फिर किस तरह मतलब फाइट करोगे आप?
ऐसे पंडित जी हाईकमान ने आशीर्वाद दिया और जनता का सहयोग रहा तो कहीं भी नहीं टिक पाएगा दो बार का विधायक या मंत्री जो भी है।
अच्छा, है कौन आगे पाछे? तो जो जनता अपना देखना रही फिलहाल सारी बातचीत आपने करी, प्रश्न भी पूछे, अपना जवाब भी दिए, समस्याएं की परेशानियां की बात करी, आपने पोर्टल की बात करी, कि अपना जो है विचार अपनी भावना के प्रकट करना चाहो जनता के साथ।
बिल्कुल मतलब जनता की यही है, अगर हाईकमान ने चाहा तो जनता की आशाओं पर खरा उतरूंगा और बवानीखेड़ा हलके के लिए जो आज तक नहीं वो करके ये तमन्ना है मेरी। नहीं, मैं कोई बिजनेस के लिए नहीं, मैं एक जन सेवा के लिए बवानीखेड़ा हल्के की जनता की सेवा के लिए।
एक चीज़ और है, आपको तो है कि भाई सेवादार बनूंगा, लेकिन जो है बात करा अगर एम एल ए एम पी की तो जनता में यह चीज़ भी रहा है कि भाई एक बार बन तो जाए दूसरा दिखे को नहीं। अगर भाई ऑफिस पर चले जाऊँ तो उनका मतलब कि चंडीगढ़ बैठे हैं, चंडीगढ़ चले जाऊँ तो उनका दिल्ली बैठे हैं, तो फिर टोआ के तो अगर महेंद्र सिंह तरह जीत जाए हैं तो महेंद्र सिंह जी ना कि टोआंगे हम।
अगर पंडित जी मेरे को हाईकमान का आशीर्वाद मिला और परमात्मा की कृपा हुई तो मैं 24 घंटे बवानीखेड़ा की नई अनाज मंडी 124 नंबर दुकान के आगे कुर्सी बैठे पाऊंगा, किसी टाइम भी हल्के की जनता कान पकड़े कहीं भी ले जाएगी, जाने के लिए तैयार हूँ।
अच्छा अच्छा, एक चीज़ और बताओ, टिकट की अगर बात करें आप ही भाई आपने को भाई हाईकमान ने मौका दिया तो टिकट का जो है भाई दो अटकले लाए जाया कर जनता में कि एक तो मिला भाई पीछे हम टिकट मिला हाईकमान टिकट पीछे हम दिया, दूसरा नुका भाई किसी बड़े नेता का हाथ हो पीछे थापी लाग रही हो, तो अपने साथ में कौन सी चीज़ है? मतलब
ऐसे जी मैं तो एक गरीब परिवार से हूँ और आपने बेरा जी ओड जाती नहर पर माटी खोदे काम करे, नहर पक्की बनाई, सड़क पक्की बनाई, नाले पक्के बनाए, उस समाज से बिलोंग करता हूँ जी। भगवान का आशीर्वाद है और जनता का आशीर्वाद है और हाईकमान का आशीर्वाद है। मेरे पास तो इससे फालतू कोई नेता नहीं जी, जनता ही सब प्रिय है और ऊपर मालिक है।
एक चीज़ और है, अ, महेंद्र सिंह ओड जी, अगर हम बात करा तो हर एक जो आदमी आज के दिन जिनके हम, अ, पोस्टर देखा हाँ, जिनके हम बात सुना हाँ, गाने में बाजे हैं लोग नाम के, लेकिन एक चीज़ होया करे भाई कोई भी आदमी फील्ड में उतरे है, राजनीति में आवे है, आप टिकट मांगने ला रहे हो तो उसके लिए ज़रूरी हो भाई कोई पीछे भी कोई फैमिली बैकअप इशारा है आपका जो राजनीति में रहा हो, दादा परदादा परिवार में कोई मतलब किसा हो जो राजनीति से जुड़ा हुआ हो।
ऐसे पंडित जी परिवार तो दूर की बात, मेरे तो समाज में भी कोई ऐसे नहीं, हम तो एक गरीब परिवार, गरीब समाज है और उन्नीस सौ अट्ठानवे से पहले चौधरी बंसीलाल जी के समर्थक रहे हैं। उन्नीस सौ निन्यानवे में जैसी चौधरी बंसीलाल की सरकार टूटी तो चौधरी भजनलाल जी के पास गए थे। दो हज़ार उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर दो हज़ार पंद्रह तक चौधरी भजनलाल जी परिवार के साथ रहे, न कि कोई सत्ता थी ना कुछ थी लेना देना, एक उसके साथ रहे। जैसे ही दो हज़ार पंद्रह में हजका का कांग्रेस में विलय हुआ, उस दिन कह दिया था चौधरी कुलदीप बिश्नोई से, भाई अब मैं कांग्रेस पार्टी में रहूँगा, और कांग्रेस पार्टी की सदस्य ले ली थी और कांग्रेस पार्टी में रहेंगे। चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के साथ हैं और साथ हैं आज भी। चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा टिकट दे देंगे जब भी साथ हैं और ना देंगे जब भी साथ हैं। अपना तो एक रूल है, शुरू से इधर उधर भागने की कोई इरादा नहीं होता और से जिस भी पार्टी में रहे ईमानदारी से रहे हैं और ईमानदारी से काम करा, आगे भी ईमानदारी से ही रहूँगा।
तो भाई मतलब सारी बात आपने सुनी है और लोकसभा चुनाव में भी पूरी मतलब कि अपनी मेहनत इनकी आपने देखी होगी, वह रंग ले आई कि भाई जो है मंत्री पद होते हुए भी इस हल्का में जो यहाँ के विधायक हैं, फिर भी जो आड़ते कांग्रेस प्रत्याशी जयप्रकाश जेपी जीत के निकला है। तो जो यहाँ के कार्यकर्ता हैं उनकी मेहनत रंग ले आई, जो जनता है जिसने बदलाव का मन बना चुके, बना चुकी थी वह भी चीज़ देखने मिली है। अब विधानसभा चुनाव में लोकसभा चुनाव कितना प्रभाव देखने मिलेगा, जो बदलाव की दृष्टि जनता की लोकसभा चुनाव में थी वह विधानसभा चुनाव में कितनी रहेगी, वह देखने वाली बात है। सारी चीज़ों पे मुद्दा पे जो परेशानी है उनकी बातचीत करी आपने, बैकअप की बात करी और जो सपोर्ट की बात करी वह भी आपने करी। अब बात है जनता की, अपनी राय जो है कमेंट बॉक्स में जरूर दरियो भाई, वीडियो शेयर करनी है और आपकी जो राय है कि क्या यो जो कैंडिडेट मेरे पास में बैठा है, जो दावेदारी ठोकना आ रहे हैं, जिसने आप जानो हो, आपका जाना पहचाना चेहरा है, जो कि बवानीखेड़ा अनाज मंडी बताना रहे कि भाई ये पीछे भी रहे हैं आगे भी रहेंगे और सारे मुद्दे विकास के विनाश जो दस साल में इन्होंने बताया कि भाई क्या क्या होया है, किस तरह युवा किसान और जो नौकरशाही हुई है इस सरकार का राज में, वो सारी चीज़ आपका सामी है। अपनी राय धरनी है, वीडियो शेयर करनी, चैनल सब्सक्राइब करना। सारे दर्शकों चाची ताई भान भाई अपने राम राम जी।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी और आपके दर्शकों को भी बहुत बहुत मेरे धन्यवाद। स्वागत करता हूँ आपका यहाँ आने से और आपके जितने भी चैनल देखने वाले
दर्शक।
दर्शक हैं उनको सबको मेरी हाथ जोड़ के, महेंद्र सिंह के हाथ जोड़ के राम राम सभी को।